हाँ जी नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सभी आप सभी के लिए बड़ी अपडेट आई है क्या अपडेट है SSE की तरब से अपडेट आई है आज की ही अपडेट है सभी बच्चे इस वीडियो को लाइट तक जरूर देखना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना तकि अगली वीडियो का नोटिप कैसन आप सभी तक जरूर कौन सके हम जोब से जुड़ी खबर इस यूट्यूब चैनल पर लेके आते रहते हैं आज की SSE की तरफ से क्या अपडेट आई है आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो SSE ए एक्जाम अनाउस्मेंट SSE, CHS, MTO, CPO एक्जाम डेट गोसित कर दी गई है आप सभी के लिए बड़ी खुशकबरी है कि SSE की तरफ से एक्जाम डेट गोसित हो चुशकी है CHSL की और MTS की और CPO की आप सभी को अच्छा मुक्ण है क्याई करने का क्योंकि अभी तक दो महिने पड़े हैं एक्जाम डेट के आप सभी बच्चे अपनी अच्छी सी तेरी करने और अड्मिट कार्ड है वो अभी तक नहीं डाउनलोड हुए है वो आपको 15 दिन पहले अड्मिट कार्ड डाउनलोड हो जाएंगे आपके अड्मिट कार्ड कब आएंगे इसलिए आप हमारे चैनल को लाइक और सुस्क्राइब जरूर कर लो ताकि आपके पास बेल आइकोन आसके की एक्जाम डेट गोशित हो चुकी है और अड्मिट कार कब आएंगे इसकी आगे की जानकरी देख लेते हैं स्टाफ सेलेक्शन कमिशन इपोर्टन नोटिस आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर जो इपोर्टन नोटिस है अगस्तोर स्तंबर और अक्तूबर के अंदर 2023 में एक्जाम होने हैं SSC, CHSL, MTO और CPO के आप अपनी स्क् CHSL का एक्जाम होना है यानि की Combined Higher Scandry Level का एक्जाम, प्लस टू लेवल पर एक्जाम है आपका, ये एक्जाम आपका 2 अगस्त से आपका 22 अगस्त तक आपका एक्जाम होगा, सबी बच्चे अपनी तैरी रखें और आगे देख लेते हैं MTS का एक्जाम, MTS का जो एक्जाम है, वो होगा, 1 स्तंबर से 39 स्तंबर तक आपका MTS का एक्जाम होगा, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, जो MTS का एक्जाम होना है, यानि की 1923 से 39 तक आपका MTS का एक्जाम होगा, और यानि की CPO का एक्जाम है, जो सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस, Central Armored Police Force Examination, जो 3 अक्टूबर से 6 अक्टूबर तक एक्जाम चलेगा, यानि की सभी की डेट को सित कर दी है, SSE ने, आप सभी के पास तेहरी करने का भी अच्छा मौका है, आप सभी बच्चे इन एक्जामों की तेहरी जरूर रखें, अगली वीडियो के लिए हमारा चैनल लाइक और सब् दन्यवाद